जी स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो में हमने किया था क्वेश्चन नंबर 1 और 2। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में वो क्या कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 3 में वो ये कह रहा है कि in a city 126 medical student travelled by, कि एक शहर में मतलब एक सिटी में 126 जो मेडिकल के स्टूडेंट हैं वो ट्रैवल करते हैं, मतलब सफ़र करते हैं। सफ़र वो किस सूरत में करते हैं कि कुछ रिक्शे के ऊपर मतलब ट्रैवल करते हैं और कुछ टैक्सी के ऊपर और फिर बस के ऊपर एंड लास्ट वन जो उसने बताया कि कार के ऊपर। तो रिक्शे के ऊपर वो बता रहा है कि 12 जो स्टूडेंट हैं वो सफ़र करते हैं और टैक्सी के ऊपर 9 करते हैं, बस के ऊपर जो करते हैं सफ़र मतलब ट्रैवल जो करते हैं वो है 75, जो कार के ऊपर करते हैं वो है 28। इसी सूरत मतलब ये क्वेश्चन दिया गया, आपने क्या निकालना है, find the ratio of the student who use. आपने रेशो निकालनी है कि वो स्टूडेंट क्या क्या यूज कर रहे हैं। तो फर्स्ट पे उसने रेशो जो हमसे रिक्वायर की है वो है रिक्शा टू टैक्सी, मतलब रिक्शा और टैक्सी के दरमियान क्या रेशो बन रही है। सेकंड पे वो क्या कह रहा है कि टैक्सी टू बस, टैक्सी और बस के दरमियान क्या रेशो बन रही है। और नंबर थर्ड पे टैक्सी टू कार। हमने ये तीन रेशो निकालनी है इसी क्वेश्चन जो उसने वैल्यू दी गई है इसी वैल्यू के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर 3 हमने लिखा, अगर हम पूरा लिख लेते हैं जिसमें फर्स्ट बताया है रिक्शा, रिक्शे पे स्टूडेंट जो हैं वो हैं 14, और उसके बाद टैक्सी which is 9 students, और उसके बाद है बस, इस पे ट्रैवल करते हैं 75 स्टूडेंट्स, और उसके बाद जो कार पे ट्रैवल करते हैं वो हैं 28। अगर आप इन फोर का मतलब rickshaw, taxi, bus and car, अगर आप इन सब का सम लें तो ऊपर उसने बताया कि 126 मतलब 126 जो है वो मेडिकल के स्टूडेंट ट्रैवल करते हैं। अगर आप इन चारों का सम लें तो आपके पास टोटल जो स्टूडेंट्स आ जाएंगे। तो हमने फर्स्ट जो हमसे रिक्वायर किया है, ये हमने सिर्फ क्वेश्चन लिखा, फर्स्ट हमसे वो रिक्वायर कर रहा है कि आपने जो वैल्यू निकालनी है रिक्शा टू टैक्सी, आपके इन दोनों के दरमियान आपने रेशो बनानी है। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि हमने रिक्शा टू टैक्सी, इसके दरमियान हमने रेशो बनानी है। तो अगर आप रिक्शा देखें, रिक्शे के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं 14, रेशो फिर हमारे पास बन रही है रिक्शा रेशो टैक्सी। रिक्शे पे स्टूडेंट 14 है और उसके बाद टैक्सी के ऊपर 9। देखें इसके ऊपर हमने ये रेशो बनाई, आपको जैसा कि ये नज़र आ रहा है कि एक ही टेबल के ऊपर ये आगे फर्दर डिवाइड नहीं हो रहे, तो फिर यही इसकी लोएस्ट टर्म भी होगी और यही इसकी फर्स्ट मतलब रेशो होगी। तो सेकंड वन जो है वो उसमें कह रहा है कि टैक्सी टू बस, इसकी हमने निकालनी है रेशो। पहले हमने रेशो बनानी है, अगर फर्दर वो एक ही टेबल के ऊपर डिवाइड हो रहे हों तो आपने डिवाइड करके लोएस्ट टर्म में भी लेके आना है। सेकंड पे है taxi to bus, taxi to bus, ठीक है जी। इसकी हम निकालेंगे टैक्सी रेशो बस। टैक्सी में कितने 9 स्टूडेंट्स ट्रैवल कर रहे हैं और बस में कर रहे हैं 75। देखिए अब ये दोनों वैल्यू एक ही टेबल के ऊपर डिवाइड हो रही हैं, अगर हो रही हैं तो आप लोएस्ट टर्म में लेके आ सकते हैं। तो जैसा कि 3 का टेबल दोनों पे अप्लाई हो रहा है, 3 3 दा 9 और 25 3 दा मतलब 75। तो रेशो हमारे पास बन रही है 3 रेशो 25, जो कि हमसे सेकंड रेशो रिक्वायर की गई थी। हमने दो रेशो निकाल ली, हमसे तीन रेशो उसने रिक्वायर की हैं। थर्ड जो है वो है taxi to car, taxi to car. अच्छा, टैक्सी रेशो कार, टैक्सी में स्टूडेंट जिस तरह ऊपर हमने देखा 9 थे और कार के हैं 28। देखें अब ये दोनों वैल्यू एक, दोनों रेशो जो हैं एक ही टेबल के ऊपर डिवाइड नहीं हो रही, तो फिर यही इसकी लोएस्ट टर्म होगी। क्वेश्चन नंबर 3 हमने पूरा किया। अगर फिर भी इसमें किसी किस्म की आपको कंफ्यूजन है तो आप प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं इंशाल्लाह आपके लिए दोबारा वीडियो बनाऊंगा। That's it.